विधान सब चुनाओ 2018 में गोशना पत्र को वचन पत्र के रूप में पेश कर कमलनात ने मद दाताओं को आकरशित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी लेकिन कॉंग्रेस के वचनों के चलते 15 साल बाद मद्धिपरदेश की जनता ने कॉंग्रेस की पक्ष में जनादेश दिया था पर सिंध्या खेमे की बगावत से कॉंग्रेस की सरकार गिर गई और एक बार फिर उप्चुनाओ के लिए वचन पत्र तयार कर लिये हैं खास बात यह है कि सभी 28 विदानसवा शेदर के लिए अलग-अलग वचन पत्र बनाये हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इस वचन पत्र में कोरोना से म्रत व्रधी के परिवारों को सरकारी नोकरी देने का वचन कमलनात ने किया है। बोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट और हमने देखा भी 15 मेने कि सरकार में हमने हमने हमारे कई महतुप्ण वचनों को पूरा किया। और यह दि हमारे सरकार रेती तो सारे वचन पूरे बते हैं। अब चुके अटाइवस उप चुना होई तो इसको लेके भी हमने कुछ प्रादेशिक मुद्दों को लेके और इस्थानी मुद्दों को लेके हर विदानस्वा शेत्र के अलग से वच्छन पत्र तेगार किया है जिसके अंदर जो हमारे 15 महा के कारेकाल की उपलब्दी है जो लोगों के लिए नोकरी से लेके तमाम इंतजाम जो हम कर सकेंगे हमारे सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले